नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे मल्टीप्लिकेशन ट्रिक्स के बारे में। कहीं ना कहीं जब आप मैथ के सवाल करते हैं तो ये मल्टीप्लिकेशन जो है ये काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाता है हमारे लिए, और क्वेश्चन आप कर तो लेते हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में तो समय का काफ़ी ज़्यादा महत्व है, आपको लगभग एक घंटे में सौ सवाल से ज़्यादा करने होते हैं। तो मल्टीप्लिकेशन अगर आप जल्दी सीख जाएंगे या फिर जल्दी करना सीख जाएंगे तो आप आपके लिए क्वेश्चन करना काफ़ी ज़्यादा इजी रहेगा। आइए कुछ ट्रिक्स हैं मल्टीप्लिकेशंस की, उनके बारे में जानते हैं कि कैसे आप अपना मल्टीप्लिकेशन फास्ट कर सकते हैं, इन्हेंस कर सकते हैं। चलिए एक एक करके अब हम ट्रिक्स के बारे में जानते हैं। तो हमारी जो पहली ट्रिक्स है, तो हमारी जो फर्स्ट ट्रिक है, अब हम देखेंगे किन्हीं भी दो नंबर क्या करेंगे। मान लीजिए कोई टू डिजिट नंबर दिया हुआ है, मान लीजिए अड़तालीस को तेईस से हमें multiply करना है, अड़तालीस को तेईस से multiply करना है। तो इसमें सिंपली क्या करेंगे, ये वाले डिजिट से ये वाले डिजिट को multiply कर देंगे। तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर होता है, टू यहाँ पे कैरी रख लेंगे। फिर ये वाले डिजिट का ये वाले डिजिट से multiply करेंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व और प्लस का ट्वेल्व रहेगा, टू करेंगे। फिर एट टू जा सिक्सटीन भी इसी में ऐड कर लेंगे, तो हमारा हो गया छः दो आठ और दो दस का जीरो हो जाएगा, चला एक दो एक तीन हो गया, कैरी में हो गया तीन। अब बात आएगी फोर टू जा एट और थ्री इलेवन, तो यही हमारा आंसर हो गया। अब ऐसे करके चेक कर लेते हैं। ऐसे आप कर तो लेंगे लेकिन आपके लिए काफ़ी टाइम लगेगा। जैसे करेंगे आठ तो चौबीस का चार चला दो, फोर से twelve to one forty four हो गया, वन कैरी गया, सेम आंसर is coming. अब इस ट्रिक्स को मैं पैसा फिर से बताता हूँ। सबसे पहले एक डायग्राम के थ्रू इसको समझिए। पहले ट्रिक क्या है, सबसे पहले ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को multiply कर लेते हैं, ठीक। पहले ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को multiply कर लेते हैं, फिर ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को multiply कर लेते हैं, फिर इधर इधर वाला multiply कर लेते हैं, फिर जो कैरी वगैरह आता है तो कैरी नोट कर लेते हैं, फिर ये वाला नंबर का multiply कर लेते हैं। ये वाले डिजाइन को आप याद रखिएगा तो आप कभी भी गलत नहीं करेंगे। एक क्वेश्चन और करते हैं। मान लीजिए आपको थर्टी फोर को multiply करना है थर्टी टू से, इसको करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को multiply करेंगे तो फोर टू जा हमारा एट हो गया। फिर ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को multiply करेंगे, थ्री टू जा सिक्स हो गया, सिक्स याद रखेंगे। फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड सिक्स हो गया हमारा एटीन। क्या हो गया हमारा एटीन, वन कैरी गया। अब इसको इसको कर लेते हैं, थ्री थ्री जा नाइन वन टेन। तो ये हमारा आंसर आ गया। चलिए एक और क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि जो हमारा जो ट्रिक है वो काफ़ी ज़्यादा समझ में आ जाए। मान लीजिए आपको फोर्टी नाइन से ट्वेंटी एट को multiply करना है। अब आप क्या करेंगे, सबसे पहले एट को नाइन से multiply करेंगे तो हमारा सेवेंटी टू आएगा, हमने टू लिखा, सेवन कैरी गया। अब एट फोर जा थर्टी टू होता है तो हम थर्टी टू इधर लिख लेंगे। फिर हमारा नाइन टू जा एटीन होता है, वो भी इधर लिख लेंगे। हमारा एट टू टेन हो गया, सेवनटीन का सेवन, वन कैरी गया, three one four one five हो गया, सेवन लिख दिया, फाइव कैरी गया, फोर टू जा एट, एट फाइव हो गया थर्टीन। तो ये हमारा आंसर वन लाइन में आ गया। तो ये काफ़ी ज़्यादा इजी ट्रिक था, आप इसको पेपर में यूज़ कर सकते हैं, आपको सॉल्व करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी रहेगी। अब आ जाते हैं हमारा जो सेकंड ट्रिक है वो थ्री ट्रिपलेट्स के लिए है, थ्री नंबर्स के लिए है। सेकंड ट्रिक्स को देखते हैं क्या है हमारी सेकंड ट्रिक। पहले ट्रिक हमने सीखा, सेकंड ट्रिक देखते हैं क्या है। सेकंड ट्रिक में सिंपली कुछ नहीं करना है। मान लीजिए थ्री नंबर्स दिए हुए हैं, three four eight and one two three. मान लीजिए अब ऐसा नंबर हमको दिया गया है, इसको हमें पता करना है कि ये multiply होगा या नहीं होगा। तो सबसे पहले चेक करते हैं कैसे कैसे करेंगे इसको, इजी मेथड्स में कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आइए देखते हैं क्या करें। सबसे पहले थ्री को एट से multiply कर देंगे। इसमें डिजाइन याद करिए, ऐसे ऐसे रहेगा, फिर ऐसे ऐसे रहेगा, फिर ऐसे, ये डिजाइन याद कर लीजिए, ऐसे ही गुणा चलेगा। सबसे पहले एट फोर जा थर्टी चौबीस हुआ, दो कैरी गया, इसका इसका multiply हुआ, फिर इसका इसका multiply होगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू फोर्टीन हो गया, fourteen and sixteen, three carry गया। अब बाद में क्या करेंगे, फोर टू जा एट करेंगे और इनका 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 multiply करेंगे। तो सबसे पहले फोर टू जा एट लिख लिया हमने, और कैरी भी हमारा थ्री आया था वो भी लिख लिया हमने यहाँ पे। फिर थ्री थ्री जा कितना हुआ नाइन लिख लिया, और एट वन जा एट लिख लिया। सबको जोड़ लो तो आठ आठ सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस नौ हो गया हमारा अट्ठाईस का आठ और हमारा दो कैरी गया। फिर क्या करेंगे, थ्री टू जा सिक्स हो गया और टू एट हो गया, फोर वन जा फोर हो गया, तीन एकम तीन एक चार। तो ये हमारा आंसर आ गया। आइए अब जानते हैं इसको, फिर से समझते हैं कि कैसे मैंने किया। सबसे पहले क्या किया मैंने, एट को थ्री से multiply किया, जो भी आया वो मैंने लिख दिया, एंड टू कैरी गया था, कैरी को याद रखना है। फिर ये वाले नंबर का इससे गुणा करना है, ये वाले का इससे गुणा करना है, ठीक। तो ये वाला गुणा करने के बाद हमारा जो आएगा कैरी वगैरह जोड़ लेना है। फिर क्या करेंगे, बीच वाले नंबर का multiply करेंगे और ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को गुणा करेंगे, फिर ये वाले नंबर के ये वाले नंबर, सबको जोड़ के जो आएगा वो लिखेंगे, फिर आगे कैरी फॉरवर्ड कर देंगे।
फिर क्या करेंगे, ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को गुणा करना है और ये वाले नंबर से ये वाले नंबर को, फिर उसको लिख देना है, फिर इसका गुणा कर लेना है। अब एक दूसरा क्वेश्चन देखते हैं आसान समझने के लिए, फिर आगे बढ़ते हैं। वन टू वन हो गया हमारा and two two two. Starting में मैंने इसी डिजिट लिया है ताकि आप समझ सकें कि कैसे करना है। तो टू वन जा टू हो गया, मैंने सबसे पहले टू लिख दिया। अब ये वाले नंबर का इससे गुणा करना है, ये वाले नंबर का इससे गुणा करना है। तो टू टू जा फोर हो गया एंड टू वन जा टू, फोर टू सिक्स हो गया हमारा। अब बीच वाले का गुणा करना है, इससे इसको करना है, इससे इसको करना है, सबको ऐड कर लेना है। तो टू टू जा फोर हो गया मेरा एंड टू वन जा टू, सिक्स हो गया एंड टू वन जा टू, एट हो गया। अब फिर इसको इससे करना है, इसको इससे करना है, टू टू जा फोर और ये टू सिक्स हो गया मेरा, फिर टू वन जा टू, ये हमारा आंसर हो गया। तो ये हमारी multiply की ट्रिक्स थी वन लाइनर्स की। अगर आप चाहते हैं कि मैं फोर फोर डिजिट्स का भी आपको बताऊं गुणा, तो आप मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिए। इसमें मैं और भी इजी ट्रिक्स बता रहा हूँ, वो आप पढ़ते जाइए। अब जो हमारी थर्ड ट्रिक है मल्टीप्लिकेशन की, आइए वो समझ लेते हैं। थर्ड ट्रिक्स कैसे उसको करना है आप जानते हैं। मान लीजिए आपको कोई ऐसा नंबर दिया गया है थ्री सेवन एट को इससे नाइन नाइन से, कोई ऐसा नंबर दिया गया है जिसमें नाइन नाइन से multiply किया जा रहा है, तो इसके लिए आप इजी ट्रिक्स बना सकते हैं अपने आप से। आइए देखते हैं कैसे बनाएंगे आप इसको। आइए जानते हैं कैसे इसको हम बनाएंगे। तो क्या करेंगे, सिंपली कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे मान लेंगे हंड्रेड, थ्री सेवेंटी एट को, अब नाइन्टी नाइन को हम लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस वन। आइए अब हम जानते हैं ट्रिक थ्री के बारे में। ट्रिक थ्री में हम सिंपली क्या करते हैं, थ्री सेवन एट को अगर हमको नाइन्टी नाइन से multiply करना हो तो उसके लिए क्या करते हैं, नाइन्टी नाइन की जगह हंड्रेड माइनस वन अज्यूम कर लेते हैं। तो जहाँ पे नाइन्टी नाइन था वहाँ पे हंड्रेड माइनस वन भी हम मान लें तो बात तो वही है, इसका multiply हो रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब हम हंड्रेड से थ्री सेवेंटी एट को multiply करेंगे तो हमारा इतना आंसर आ जाएगा। फिर हम माइनस का साइन लगाएंगे, फिर इसको इससे multiply करेंगे तो हमारा ये आ जाएगा। अब सिंपली इसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। और टेन में से एट गया टू बचेगा, फिर यहाँ पे नाइन बचा था, नाइन में से सेवन गया टू बचेगा, यहाँ पे हमारा सेवन बचा था, सेवन में से थ्री गया फोर बचेगा, ठीक। अब यहाँ पे हमारा सेवन बचा थ्री बचा, तो ये हमारा आंसर हो गया। काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गया। अगर आप नाइन्टी नाइन से multiply करते तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता। अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए आपको फोर एट सिक्स से multiply करना है नाइन्टी एट से, किससे multiply करना है, नाइन्टी एट से आपको multiply करना है। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आप मान लेंगे फोर एटी सिक्स Multiply by hundred minus two. Ninety eight को हम हंड्रेड माइनस टू भी लिख सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं। तो इसको क्या करेंगे, four eight six zero zero. And यहाँ पे एक ट्रिक देखिए आप, इसको टू टाइम्स multiply करेंगे। कितनी बार multiply करेंगे, टू टाइम्स multiply करेंगे तो हमारा four eight six into two हो जाएगा। तो यहाँ पे four eight six zero zero हो जाएगा। यहाँ पे सिक्स टू जा ट्वेल्व, हासिल चला वन, ठीक, आठ सोलह सत्रह, हासिल चला वन, फोर टू जा एट वन नाइन हो जाएगा। इसको सब्ट्रैक्ट कर लिया, आप आंसर आ जाएगा। टेन में से टू जाएगा एट बचेगा, नाइन में से सेवन जाएगा टू बचेगा, एंड यहाँ पे बचेगा फाइव, वन कैरी लिया फिफ्टीन, फिफ्टीन यहाँ पे सिक्स बचेगा, यहाँ पे सेवन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये थी हमारी थर्ड ट्रिक जिसमें हमने देखा कि हम कैसे multiply कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे फोर्थ ट्रिक के बारे में। फोर्थ ट्रिक हमारी क्या है, अब हम आपको ऐसे नंबर्स बताएंगे जिसमें आपको सिंपली करना कुछ नहीं होता है। क्या होता है कि जब भी आप क्वेश्चन कर रहे होते हैं तो आपको ऐसे नंबर्स मिल सकते हैं। मान लीजिए आपको मिल गया सेवन थ्री वन टू को फाइव से multiply करना है। अगर आप इसको फाइव से करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको टफ सिचुएशंस को हैंडल करना पड़ सकता है। पर आप जब इसको मान लीजिए इसको टेन यहाँ पे बना लें तो तो काफ़ी आसान हो जाएगा। तो इसको हम क्या कर लेते हैं, सेवन थ्री वन टू, इसको फाइव से ऊपर भी टू से multiply करते हैं और नीचे भी टू से multiply करते हैं, तो हमारा क्या हो जाएगा, सेवन थ्री वन टू हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय टेन हो जाएगा, अपॉन टू हो जाएगा। आसानी से आप इसको टू से काट सकते हैं कि नहीं काट सकते, काट सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा टू थ्री या सिक्स, क्या हो जाएगा टू थ्री या सिक्स इंटू टेन। आप डायरेक्टली आंसर लिख सकते हैं। तो ये हमारा काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया। फिर अब हम सेकंड फर्स्ट एग्जांपल हमने देखा, अब सेकंड एग्जांपल देखते हैं। सेकंड एग्जांपल को भी हम कैसे सॉल्व करेंगे, आइए जानते हैं। For example, assume there is a number three seven four eight and it is going to be multiplied by twenty five. इसको इजी बनाने के लिए क्या करेंगे, थ्री सेवन फोर एट है हमारा, इसको multiply करेंगे ट्वेंटी फाइव इंटू फोर कर देंगे, ये हमारा हंड्रेड बन जाएगा। ऊपर फोर से multiply किया है तो नीचे भी फोर से multiply करेंगे तो हमारा बन जाएगा। अब इसको इससे काटेंगे तो देखते हैं क्या आंसर आएगा। तो ये हमारा फोर वन ज़ा फोर हो जाएगा और ऊपर बचेगा फोर नाइन ज़ा thirty six and four three ज़ा ट्वेल्व, Into hundred upon one, nine three seven zero zero answer हमारा। अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं ताकि ये ट्रिक हमारी इजीली आपको समझ में आ जाए। तो उसके लिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए हमको multiply करना है सिक्स थ्री एट को वन वन ट्वेंटी फाइव से multiply करना है। तो इसको भी हम ऐसा ऐसी डिजिट बना दें जहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो आ जाए ताकि हमें multiply करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाए। तो उसके लिए क्या करेंगे, थ्री सिक्स थ्री एट को वन ट्वेंटी फाइव से इसको हम किससे multiply कर दें, इसको हम multiply कर दें एट से multiply कर दें। एट से multiply करेंगे ऊपर तो एट से नीचे भी करेंगे। अब एट से multiply करने पे हमको मिल जाएगा six three eight into one thousand upon eight. काफ़ी ज़्यादा इजी रहेगा हमारा। यहाँ पे जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आ जाएगा six three eight one two three zero आ जाएगा, अपॉन में एट आ जाएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो ये भी काफ़ी इजी सी ट्रिक्स थी जिसको हम सॉल्व करने में काफ़ी आसानी और काफ़ी जल्दी से कर सकते हैं। अब हम बढ़ेंगे ट्रिक नंबर फोर के बारे में। अब हम बात करेंगे ट्रिक नंबर फोर। ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है प्रोस्पेक्टिव से। आज हम तुमको एक अनोखी सी ट्रिक बताएंगे जिसको करने के बाद आप समझ जाएंगे कि आप काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी ये ट्रिक। तो इसमें होता क्या है, इसको ध्यान से सुनिएगा ताकि आपको समझ में आए। मान लीजिए तिरासी है इंटू सत्तासी करना है, तो इसको आप सिंपली कर सकते हैं, एट का स्क्वायर कर सकते हैं एंड फिर वही नंबर को ऐड करना है और जो दूसरे नंबर हैं उनको लास्ट में क्या करना है, multiply करना है। इनका जो सम आएगा वो एक साइड लिखना है और यहाँ पे जो दो नंबर आएंगे थ्री सेवन जा कर देना है। तो हमारा आठ नाइन चौंसठ, आठ हो गया seventy two into twenty one. अब मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कैसे किया। अगर आपको कोई ऐसा नंबर मिलता है जहाँ पे लास्ट की दोनों डिजिट का सम कितना है, टेन आए, कितना है, टेन आए, लास्ट की डिजिट्स का सम कितना है, टेन आए, और जो स्टार्टिंग की डिजिट्स हैं वो सेम सेम हो, तो क्या करना है, जो स्टार्टिंग की डिजिट्स हैं उनका स्क्वायर करके वही नंबर जोड़ देना है और पीछे वाले नंबरों का multiply करके पीछे लिख देना है। जैसे यहाँ पे क्या था, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हमने पीछे लिख दिया। अब यहाँ पे क्या है, एट का स्क्वायर करके एट जोड़ के यहाँ पे लिख दिया हमने। एक क्वेश्चन और करते हैं ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। मान लीजिए यहाँ पे हमको दिया है वन हंड्रेड ट्वेल्व को multiply करना है वन हंड्रेड एटीन को। आप देखिए यहाँ पे टू है, यहाँ पे एट है, दोनों का सम कितना हो गया, टेन हो गया, और यहाँ पे इलेवन इलेवन है। तो ट्रिक के हिसाब से हमारा इलेवन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस उसमें इलेवन ऐड हो जाएगा, और लास्ट में जो हमारा लिखे जाएंगे डिजिट्स वो हमारा इसका मल्टीप्लाई हो जाता है। तो टू इंटू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे टू एट जा सिक्सटीन, यहाँ पे लिख दिया, और यहाँ पे इलेवन का स्क्वायर करोगे तो वन ट्वेंटी वन आएगा। कितना आएगा? वन ट्वेंटी वन आएगा। उसमें इलेवन ऐड करोगे तो हमारा वन थ्री टू आ जाएगा। कितना आएगा? One three two one six. तो ये हमारी अलग सी ट्रिक थी। तो यही ट्रिक हम यूज़ करते हैं फाइव के मल्टीप्लाई में। कोई भी टेबल निकालना हो, मान लीजिए हमको फिफ्टीन का निकालना है, फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन। यहाँ पे ध्यान से देखिए डिजिट्स जो है सेम है और इन दोनों का सम टेन है। तो क्या करेंगे, सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव लिख दिया और यहाँ पे वन का स्क्वायर करके वन ऐड कर दिया, तो यहाँ पे हो गया हमारा टू ट्वेंटी फाइव हो गया। ऐसे ही ट्वेंटी फाइव का गुणा अगर ट्वेंटी फाइव से करना है तो क्या करते हैं, ये देखिए एडिशन हमारा टेन आ रहा है और ये डिजिट सेम है, तो इसको इसको मल्टीप्लाई करके कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया। ठीक, अब ये वाला जो है टू टू का स्क्वायर करके टू जोड़ दीजिए, तो टू का स्क्वायर प्लस का टू करिए तो हमारा टू टू जा फोर टू सिक्स हो गया। ऐसे ही थ्री थ्री फाइव में भी करते हैं, तो इसमें क्या हो जाता है, तो यहाँ पे थ्री का स्क्वायर करके थ्री जोड़ना है और फिर यहाँ पे फाइव फाइव का गुणा लिखना है, तो आंसर में क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव इधर हो जाएगा, तीन तीन नौ तीन बारह हो जाएगा, ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ऐसे ही फोर्टी फाइव का निकालते हैं, देखिए सेम है, टेन एडिशन आ रहा है, इसका इसका सेम रिजल्ट है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिख दिया और इसको उसको स्क्वायर कर दिए, फोर फोर सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी हो गया, ये भी आंसर आ गया। ऐसे ही फिफ्टी फाइव का करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, लास्ट में ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ऐसे ही आप ये इस ट्रिक से किसी का भी जो मल्टीप्लिकेशन है वो आसानी से कर सकते हैं। तो ये हमारी ट्रिक थी, बेसिकली ये हमारी चारों ट्रिक थी जो हमारी मल्टीप्लिकेशन में काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही ट्रिक्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए यूपीएससी मोटिवेटर्स के साथ और अपनी प्रिपरेशन धांसू करिए और कोई ना कोई एग्ज़ाम ज़रूर निकालिए। धन्यवाद।